HIV AIDS का अभी तक इलाज नहीं खोजा जा सका है। ये कैंसर से भी खतरनाक बीमारी मानी जाती है, लेकिन अब कैंसर के इलाज में काफी हद तक सफलता मिलती दिख रही है। इसी क्रम में अब HIV AIDS जैसी बीमारी का इलाज खोजने में सफलता मिली है। वैज्ञानिकों ने शरीर में मौजूद type B white blood cells के जीन में कुछ बदलाव कर HIV वायरस को मारने में सफल हुए हैं। इससे उम्मीद जगी है कि जल्द ही HIV का इलाज हो सकेगा। दरअसल ये कारनामा इजरायल के वैज्ञानिकों ने किया है। यहाँ के वैज्ञानिकों ने एक ऐसी वैक्सीन बनाने में कामयाबी पाई है जिसकी महज एक खुराक से ही HIV वायरस को खत्म किया जा सकता है। वैज्ञानिकों का दावा है कि एक नई वैक्सीन को तैयार किया जा रहा है जो कि AIDS का इलाज कर सकती है। HIV यानी ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस शरीर के इम्यून सिस्टम यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता पर हमला करता है। अगर इसका इलाज ना किया जाए तो इससे AIDS होने का खतरा रहता है। HIV की सबसे पहले पहचान तकरीबन 18वीं शताब्दी में हुई थी। मौजूदा समय में HIV AIDS का कोई इलाज नहीं है, लेकिन इसके इलाज में मेडिकल टीम को एक बड़ी शुरुआती सफलता हाथ लगी है, जो कि HIV के वायरस को सिर्फ एक वैक्सीन से खत्म करने में सक्षम है। दरअसल बाहरी बैक्टीरिया या वायरस से लड़ने के लिए हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता एंटीबॉडी तैयार करती है। वहीं HIV शरीर के इम्यूनिटी सिस्टम पर ही हमला करती है। ऐसे में हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता HIV से ही हार जाती है। सबसे बड़ी बात, HIV शरीर के डीएनए में अपना घर बनाता है। ऐसे में वैक्सीन इस वायरस को डीएनए से खोजकर नहीं निकाल पाती है। ये डीएनए में छुपकर बैठा रहता है और हमारी इम्यूनिटी को कमजोर करता रहता है।